जय हिंद दोस्तों, स्वागत आप सभी का एक बार फिर से sk_classes_raj में। साथियों, आज की इस वीडियो में बताने वाला हूं अपॉइंटमेंट लेटर आने के बाद जब ज्वाइनिंग के लिए आप जा रहे हैं तो आपको कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स लेकर जाने हैं। स्टेप बाय स्टेप आपको पूरी जानकारी इस वीडियो में मिलने वाली है, तो वीडियो को बिना स्किप किए अंत तक देखना, जिससे कंप्लीट इंफॉर्मेशन आपको समझ में आ सके। चैनल पर यदि आप पहली बार चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना दोस्तों, क्योंकि ऐसे कंटेंट आपको यहाँ पर मिलते रहते हैं। ठीक है दोस्तों, करते हैं इस वीडियो को स्टार्ट। साथियों, navy tradesman स्किल्ड के लिए पोस्ट रहने वाली है, जिसका अपॉइंटमेंट आप मुंबई कमांड के द्वारा जारी किया गया है। साथियों, वीडियो को ध्यान से देखना, क्योंकि यहाँ का ज्वाइनिंग थोड़ा प्रोसेस अलग रखा गया है, इसके बारे में अपन डिटेल से थोड़ा देख लेते हैं। साथियों, आपको एक ज्वाइनिंग लेटर या फिर अपॉइंटमेंट लेटर मिला होगा बाई पोस्ट या जीमेल के माध्यम से। उस अपॉइंटमेंट लेटर के आपको कम से कम 10 फोटोकॉपीज का सेट निकालकर और वो लेकर जाने हैं। ठीक है साथियों, इसके बाद में बात करते हैं डॉक्यूमेंट्स की। डॉक्यूमेंट्स में आपको क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स लेकर जाने हैं उसके बारे में थोड़ा डिटेल से जान लेते हैं। साथ ही डॉक्यूमेंट्स की यहाँ पर बात कर रहे हैं तो डॉक्यूमेंट्स में आपको एजुकेशन क्वालिफिकेशन आपकी जो है वो आपको लेकर जानी है, जिसमें एसएससी सर्टिफिकेट हो गया और मार्कशीट हो गई आपकी, और उसके बाद में जो आपका एनएससी सर्टिफिकेट है। क्योंकि साथियों, ये जो वैकेंसी निकाली गई थी navy tradesman स्किल्ड के लिए, ये ओनली फॉर नेवी जिसने अप्रेंटिस कर रखा था नेवल डॉकयार्ड से एक्स अप्रेंटिस के लिए निकाली गई थी, तो वो यहाँ पर कंपलसरी रखा गया है एनएससी सर्टिफिकेट। उसकी आपको जैसे एसएससी सर्टिफिकेट और एनएससी सर्टिफिकेट सभी की 5 फोटोकॉपी आपको मिनिमम करवा के लेके जानी है। 5 से अगर ज्यादा लेके जाते हैं तो आपके लिए और भी अच्छा रहता, बाकी मिनिमम 5 तो आप लेके ही जाएं यहाँ पर। उसके बाद में बात करते हैं यहाँ पर आपका कास्ट सर्टिफिकेट। कास्ट सर्टिफिकेट साथियों, अगर आप ओबीसी एससी एसटी से बिलोंग करते हैं तो आपको कास्ट सर्टिफिकेट लेके जाना लेटेस्ट, उसकी 5 फोटोकॉपीज भी आपको करवा लेनी है। बाद में बात करते हैं आईटीआई। आईटीआई आपने कर रखा है तो आईटीआई की मार्कशीट हो गई और आईटीआई का सर्टिफिकेट वो आपको लेके जाना, उसकी 5 फोटोकॉपी जो आपको यहाँ पर लेके जानी है। ये आपके डॉक्यूमेंट्स है, उसी के साथ में आपको जमा करवानी पड़ेगी। उसके बाद में यहाँ पर बताया गया है पीडब्ल्यूडी कैटेगरी, जिसे अगर आप हैंडीकेप हैं तो आपको एक सर्टिफिकेट लेके जाना पड़ेगा कि जैसे पीडब्ल्यूडी कैटेगरी से आप सिलेक्ट हुए हैं तो आप सर्टिफिकेट लेके जाएंगे और उसकी 5 फोटोकॉपीज भी आपको करवा के लेके जानी पड़ेगी। ठीक साथियों, इसके बाद में कुछ डॉक्यूमेंट्स और बताए गए हैं, उसके बारे में अपन डिटेल से थोड़ा देख लेते हैं। साथियों, ये जो डॉक्यूमेंट्स है यहाँ पर थोड़ा सा इसको आप ध्यान से देखें, क्योंकि ये इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। यहाँ पर थोड़ा सा भी अगर आप मिस हो जाते हैं तो आपको थोड़ा सा असुविधा होगी वहां पर, क्योंकि बार बार आपको कहीं चक्कर लगाने पड़ेंगे। थोड़ा इसको ध्यान से समझ लेना। इसको आप एक बार समझ में नहीं आता तो वीडियो को दोबारा भी देख सकते हैं। तो अब मैं यहाँ पर बता देता हूँ आपको, इसमें 3 प्रकार की आपको इससे फोटो है वो मांगी गई है। यहाँ पर आप देखेंगे पासपोर्ट साइज की फोटो है वो आपको लेके जानी है, जिसका जो बैकग्राउंड रहेगा वो ब्लू बैकग्राउंड यहाँ पर रहने वाला है। ठीक साथियों, उसमें 10 फोटो आपको लेके जानी पड़ेगी ब्लू बैकग्राउंड फोटो की पासपोर्ट साइज। ठीक है, उसके बाद में अगली जो फोटो बताई गई उसमें यहाँ पर बताया गया है फोटोग्राफी जिसका जो साइज रहेगा 2.5 सेंटीमीटर से 3.5 सेंटीमीटर रहने वाला है, जिसका जो बैकग्राउंड रहने वाला साथियों ब्लू बैकग्राउंड यहाँ पर इसमें बताया गया है, वो आप यहाँ पर देख सकते हैं। इसकी पांच फोटो आपको लेके जानी पड़ेगी। उसके बाद में तीन तीसरी जो फोटो बताई गई उसमें पासपोर्ट साइज की फोटो है, जिसका आकार पासपोर्ट साइज रहेगा, लेकिन उसका जो बैकग्राउंड साथियों वो रेड रहने वाला है। रेड बैकग्राउंड की फोटो लेके जानी पड़ेगी आपको पांच। ठीक है, ये फोटो तीन प्रकार की आपको लेके जानी है। ये जो फोटो है साथियों आपको वहां पर देनी पड़ेगी, तो इसको थोड़ा ध्यान से देख सकते हैं आप। इसके बाद में बात करें आप यहाँ पर जो आधार कार्ड बताया गया है, आधार कार्ड की आपको पांच फोटोकॉपीज लेके जानी है। उसके बाद में है पैन कार्ड, पैन कार्ड की आपको पांच फोटोकॉपीज करवा के लेके जानी है। इसके बाद में ऑफर लेटर, ऑफर लेटर मैंने आपको बताया था, अपॉइंटमेंट लेटर जो कि आपका ज्वाइनिंग लेटर है उसकी पांच फोटोकॉपीज यहाँ पर आपको लेके जानी पड़ेगी, जो मेन पृष्ठ होता है उसकी। इसके बाद में बात करें मैरिज सर्टिफिकेट की, अगर आप मैरिज, मैरिड है तो आपका मैरिज सर्टिफिकेट बना होगा तो वो भी आपको लेके जाना, उसकी पांच फोटोकॉपीज करवा लेनी है, वो आपको जमा करवानी पड़ेगी। इसके बाद में आपका जो एसएससी सर्टिफिकेट जिसमें आपकी डेट ऑफ बर्थ मेंशन की गई है वो भी आपको लेके जाना है ओरिजिनल, उसकी पांच फोटोकॉपीज आपको करवा लेनी है। उसके बाद में अगर आप ईडब्ल्यूएस कैटेगरी से सिलेक्ट हुए हैं तो ईडब्ल्यूएस कैटेगरी का सर्टिफिकेट भी आपको जमा करवाना है और उसकी पांच फोटोकॉपीज वो आपको जमा करवा देनी है। ये जो भी डॉक्यूमेंट साथियों मैंने आपको बताए हैं, सभी का ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स भी आपके पास होना चाहिए और जीरोक्स भी आपके पास होनी चाहिए। इसके बाद में कुछ और डॉक्यूमेंट्स है उसके बारे में थोड़ा मैं बता देता हूँ। जो आपकी पेरेंट्स की डिटेल है, पेरेंट्स की डिटेल के बारे में थोड़ा सा बात कर लेते हैं। साथियों पेरेंट्स डिटेल में यहाँ पर बात करें तो आपके फादर और मदर अगर हैं तो उनकी डिटेल आपको यहाँ पर देनी पड़ेगी। जैसे फादर का आईडी कार्ड हो गया या मदर का आईडी कार्ड, दोनों के आपको एक एक आईडी कार्ड जमा करवाने हैं, उसकी फोटोकॉपीज भी आपको वहां पर देनी पड़ेगी। तो उसके लिए आपको आधार कार्ड लेके जाना है और इसकी पांच पांच फोटोकॉपीज, साथ ही आपको जो फादर और मदर है उनकी फोटो भी आपको जमा करवानी है वहां पर, तो फोटो भी आपको लेके जानी है। ठीक है साथियों, ये हो गया। इसके बाद में अगर आपके छोटे भाई या बहन है, जैसे 21 साल से छोटे भाई और बहन जिनकी शादी नहीं हुई है, तो आपको उनकी एक एक आईडी जमा करवानी है वहां पर, उसकी एक एक फोटोकॉपीज वो लेके जानी पड़ेगी और फोटो उनकी, ठीक है साथियों, वो आपको लेके जानी पड़ेगी जो आपकी पेरेंट्स डिटेल है उसमें। ये आपका एक डिपेंडेंट कार्ड बनेगा, वहां पर जो फोटोज है और जो आईडी कार्ड है उसकी फोटोकॉपी वहां पर लगने वाली है। ठीक है साथियों, इसके साथ ही अगर जैसे आपकी शादी हो गई है तो आपकी वाइफ और अगर आपके बच्चे हैं तो उनकी भी आपको एक एक आईडी और उनकी फोटो भी लेके जानी पड़ेगी। वो आपकी जो पेरेंट्स डिटेल है उसमें जो आपका डिपेंडेंट कार्ड बनने वाला है उसमें उनकी फोटो और आईडी कार्ड लगने वाला है। ये सभी आपको मैंने डिटेल से बताया क्या क्या डॉक्यूमेंट्स आपको इसमें लेके जाने हैं। करेक्टर सर्टिफिकेट, आपको दो करेक्टर सर्टिफिकेट लेके जाने हैं। उसमें जैसे बात करूं मैं, एक सरपंच का हो जाएगा, इसके अलावा आपका जो जैसे गजेटेड अधिकारी है, जैसे स्कूल का प्रिंसिपल हो गया, इसके अलावा लेक्चरर हो गया, इसके अलावा जैसे कोई डॉक्टर है, गजेटेड अधिकारी कोई भी हो तो उनसे आप सर्टिफिकेट बनवा सकते हैं आपका करेक्टर। ठीक है दोस्तों, दो करेक्टर सर्टिफिकेट हो गए।
अगला पॉइंट चौथे नंबर पे बात करूं मैं बैंक डिटेल की। बैंक डिटेल में दोस्तों आपका जो पेमेंट आने वाला है उसके लिए आपको एसबीआई बैंक वहां पर देना पड़ेगा। अगर आपका एसबीआई बैंक में खाता नहीं है तो आप नजदीकी जो आपकी ब्रांच है वहां पर आप एसबीआई बैंक में खाता खुलवाएं और उसकी जो पासबुक है उसकी फोटोकॉपीज वहां पर लगने वाली है आपकी बैंक डिटेल के साथ। इसके अलावा आप जैसे बैंक डिटेल में आप खाता खुलवा रहे हैं या फिर आपका पहले से खाता है तो आपको एक चेक बुक अप्लाई कर देनी है। तो चेक बुक भी आपकी वहां पर लगने वाली, क्योंकि आपको चार चेक है वहां पर कैंसिल करके और लगाना होगा, क्योंकि जो आपका एनपीएस कटने वाला है वो आपको जो चेक आप जिस बैंक के लगा रहे हो उसी बैंक में आपका लास्ट में वो पेमेंट आने वाला है। ठीक है दोस्तों, इसके अलावा वहां पर आपसे एसबीआई बैंक के साथ ही जैसे दूसरा बैंक मांगते हैं तो आपको एलआईसी बैंक में भी वहां पर उसमें जो आपका एनपीएस सिस्टम है वो बनाया जा सकता है। तो आपको एसबीआई बैंक है उसका खाता खुलवा लेना है और चेकबुक वहां पर अप्लाई कर देनी है। अगर है तो अच्छा है, नहीं है तो अप्लाई कर देना। ठीक है दोस्तों, ये हो गया। आपका जो भी पेमेंट आने वाला है एसबीआई बैंक में ही आपका पेमेंट आएगा। यहाँ तक की बात आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी। इसके अलावा आपको अपना जरूरी सामान जो भी है जैसे कपड़े, खाने का सामान आदि, ये सभी आपको लेकर जाना है, क्योंकि जब आप स्टार्टिंग में ज्वाइनिंग करेंगे, ज्वाइनिंग के समय आपको रूम की व्यवस्था वहां पर नहीं मिले, क्या पता अगर मिलती है तो बहुत ही अच्छा है, अगर आपको वहां पर रूम की सुविधा नहीं मिलती है तो आपको खुद को व्यवस्था करनी होगी। तो आप उसके लिए कुछ पैसे की व्यवस्था करके जाएं या अपने खाते में लेकर जाएं, तो वहां पर आपको आसानी से रूम वगैरह है एडजस्ट करने में कोई दिक्कत नहीं आएगी। ठीक दोस्तों, आशा करता हूं दोस्तों मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी। तो वीडियो को जाते जाते लाइक जरूर करके जाना दोस्तों। इसके अलावा अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिएगा, उसका आपको रिप्लाई दे दिया जाएगा। वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों। मिलते हैं एक और नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।